हेलो फ्रेंड्स, Mayuri ka Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको pani puri की पानी बना के दिखाऊंगी और पूरी में स्टफिंग कैसे करते हैं वो सब दिखाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे ग्रीन पानी, इमली का पानी, चना और मटर को मिक्स करके भिगो दिए, बॉईल कर के रखा है और मसाले, आलू मसाला और ये पूरियाँ मैंने यहाँ पे बना ली थी। आप देख सकते हैं पूरियाँ कितनी क्रिस्पी हैं। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है और ये हमारी पूरियाँ रेडी हो चुकी हैं। तो सारा कैसे बनाते हैं मैं आज आपको दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। तो हम यहाँ पे अब ग्रीन चटनी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने आधा कप हरा धनिया, 1/4 कप पुदीना, अदरक का छोटा टुकड़ा और एक हरी मिर्च। आप चाहो तो यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप 2 हरी मिर्च भी ले सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। हमने यहाँ पे पीस लिया है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पे हम ठंडा पानी लेंगे। ठंडे पानी में इसको अच्छे से साफ करके पूरा निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पे जितना हमको बनाना है पानी उस हिसाब से हम आधा लीटर पानी हम यहाँ पे ले लेंगे। यहाँ पे हमने आधा लीटर पानी ले लिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। ये काला नमक लिया है, काला नमक डालना आप। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर। यहाँ जीरे को मैंने हल्का सा पहले तवे पे भून लिया था, फिर मिक्सी में इसको निकाल दिया था, अच्छे से उसका पाउडर बना लिया था। आधा छोटा चम्मच चाट मसाला। इन सब मसालों को अच्छे से हमको मिक्स कर देना है।
अब नमक और मिर्च आप टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हो। 1 पिंच हींग और आधा कटा हुआ नींबू का रस हम इसमें मिलाएंगे। और यहाँ पे हमको इमली का थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करना है। इमली का पानी मिलाने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा। अब इन सब मसालों को, इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है और आप फिर टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको नमक वगैरह कुछ कम लगे तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हमारी ग्रीन चटनी बनकर रेडी हो जाएगी। और गार्निशिंग के लिए हम इसमें थोड़ी सी बूंदी लास्ट में ऐड करेंगे जब हम खाएंगे, वरना बूंदी नरम हो जाएगी। हमने pani puri का तीखा पानी बना के रेडी कर दिया है, उसको साइड में रख दिया है। अब हम इसके लिए यहाँ पर चने बॉईल करेंगे। मैंने यहाँ पे चने और वाइट कलर के मटर को बॉईल किया है, ओवरनाइट भिगो के रख दिया था और 3-4 विशल लेके उसको अच्छे से पका दिया है। इसमें हम कोई भी मसाला नहीं मिलाएंगे। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी नमक डाल के ही इसको बॉईल किया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम बनाएंगे आलू का मसाला। यहाँ पे मैंने 3 आलू, मीडियम साइज के 3 आलू बॉईल करके रख दिए थे और इसको अच्छे से मैश कर दिए। अब हम इसमें आधे से भी कम रेड चिली डालेंगे, नमक टेस्ट अनुसार, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा 1/4 टीस्पून जितना अमचूर पाउडर, 1/4 टीस्पून जितना चाट मसाला और 1/4 टीस्पून जितना जीरा पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा ये मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम इमली का खट्टा मीठा पानी बनाएंगे। मैंने यहाँ पे 100 ग्राम जितनी इमली भिगो के गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो के रख दी थी और उसके साथ जितनी हमने इमली ली है उतना ही गुड़ मिला के रख दिया था। और फिर उसको अच्छे से मिक्सी में, उसके पल्प को अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लिया और छान के निकाल दिया। अब हम इसमें मसाले मिलाएंगे। आधा छोटा चम्मच नमक, 1/4 टीस्पून काली मिर्च, 1/4 टीस्पून चाट मसाला, 1/4 टीस्पून अमचूर पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च, लाल मिर्च थोड़ी सी डालना, हल्का सा उसको फ्लेवर चाहिए, और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। और उसमें मैं थोड़ा सा ड्राई जिंजर पाउडर डालूंगी। अगर आपके पास ड्राई जिंजर पाउडर नहीं है तो आप जब इमली का पल्प पीसेंगे तब उसमें अदरक डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिला देना है। अगर आपको इमली की खट्टी मीठी चटनी में पानी की क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए तो आप उसमें पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अगर उसको pani puri को पूरा उसमें ही डीप करना है तो आप उसमें पानी मिलाइए, वरना इस तरह से ही आप चटनी रखना। आप देख सकते हैं हमारा सब मसाला बनके रेडी हो चुका है pani puri के लिए। अब हम इसमें यहाँ पे थोड़ी सी बूंदी डालेंगे। ये बूंदी भी मैंने घर पे ही बनाई है, देख सकते हैं आप कितनी गोल गोल बनी है। इसकी भी वीडियो मैं आपसे शेयर करूंगी। इसमें भी थोड़ी सी बूंदी आप डाल सकते हैं। तो चलिए अब मैं बताती हूँ pani puri कैसे रेडी करते हैं। ये पूरियाँ हमने ऑलरेडी एक दिन पहले बना के रख दी थी। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए कि गोल गोल क्रिस्पी पूरियाँ कैसे बनती हैं तो इसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में इसको चेक कर सकते हैं। आप देखिए ये पूरी कितनी कड़क कड़क बनी है। ये एक दिन पहले बनाई है फिर भी कितनी अच्छे से कड़क है, नरम नहीं हुई है तलने के बाद, आप देख सकते हैं। तो चलिए हम pani puri रेडी करेंगे। हम पूरी लेंगे, पूरी में इस तरह से होल कर लेंगे और मसाला फिल कर लेंगे। फिर थोड़े से चने मिलाएंगे और यहाँ पे इमली का पानी डालेंगे। अगर आपको पूरा उसमें डीप करना हो तो आप उसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारी pani puri रेडी हो चुकी है। इस तरह से आप सारी पानी पूरियाँ बना के सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनी है। अगर आप कच्चे प्याज खाना पसंद करते हैं तो उसमें बारीक कटे हुए कच्चे प्याज और हरा धनिया काट के इसमें डाल सकते हैं और आराम से खा सकते हैं। तो हमारा ये पूरा मसाला pani puri के लिए रेडी हो गया है। चलो फ्रेंड्स, अब हमारा टिप्स बताने का टाइम आ गया है।
मेरी आज की टिप्स ये है कि अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो और पराठे या रोटियां ले जानी हो तो आप उसमें दूध से आटा बांधेंगे तो आपका डो सॉफ्ट बनेगा और रोटियां और पराठे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। Thank you friends for watching my video. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye friends.